हिजाब पहनने को लेकर कॉंग्रेस नेतर राहूल गांधी ने एक बड़ा बयान दिया एलेक्शन धमाके के जरीए ये पूरी जानकारी आप तक पहुचाते हैं कि अभी आप सत्ता पकाना जाती है और अबाया पहनना चाती है कुछ ऑर पहनना जाती है उसको alawakana चाहिए मेरी तो गिरा है अब राउल गांधी ने ये बयान तो दे दिया है लेकिन इस बयाम के बाद बावाल भी मच केया है दरसल राहूल गांधी के हिजाब समर्फन पर बीजे पी ने जोरदार हमला किया गिराज सिंग ने राहूल गांधी पर लोगों को बढ़ बढ़काने का आरोप लगाया गुरिराज सिंग ने कहा कि राहूल गांधी देश के सामाजिक सोहार्द को खराब करने का काम कर रहे हैं ये संगीन आरोप उन्होंने राहूल गांधी के बयान के बाद लगाया है राहुल गांधी ब्याकुल भारत उन्हें लग रहा है एक देश में एक कानून ना रहे एक देश में समाजिक सोहार्द ना रहे इसलिए दूसरों को भड़काने का काम करते हैं ये कानून का देश है कानून से काम चलता है और कानून ही काम करेगा राहुल गांधी बोट के खातिर ब्याकुल भारत है नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम रुबिका लियाकत है न्यूस 18 इंडिया आप देख रहे हैं पाज बच चुके हैं यानि शुरुवात हो चुकी है गूंच की आज आपको पता है गूंच किस बाद की हो रही है सिर्फ एक सवाल की और सवाल ये ह है कि राज्य सभा तो जाकी है क्या 2024 बाकी है ये सवाल इसलिए गूंड रहा है क्योंकि आज राज्य सभा सदस्यों का चुनाव हुआ है उत्तर प्रदेश हिमाचल करनाटक की 15 सीटों पर आप पहेंगे तो बड़ी बात क्या है 15 सीटों पर वोट डाले जा चुके हैं हिमा जाजवादी पार्टी के साथ विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की है फाइदा बीजपी के आठवे उम्मीद्वार को हो सकता है राज्य सभा की खाली हुई 56 सीटों में से 41 सांसद निर्विरो जुलिये गए लेकिन पेच कहा फसा पेच फसा 15 सांसदों पर डीटेल में आपको बता देती हूं यह है उत्तर प्रदेश की गूंज में यहां पर यह देखिए इंडी गठबंदन यानि इंडिया लाइंस पर डबल स्ट्राइक हो रही है 9 MLA उन्होंने क्रॉस वोटिंग कर दिया है विधायकों की तरफ से जो क्रॉस वोटिंग हुई है इसे लेकर इस वक्त जम कर इंडिया गठबंदन में बाचीत का दौर चल रहा है घुस्से का उबाल साफतोर पर नजर आ रहा है इंडिया गठबंदन पर ये डबल स्ट्राइक दो अलग अलग जगा से हुआ है हिमाचल प्रदेश और दूसरा जो है वो उत्तर प्रदेश में देखे हिमाचल में कॉंग्रिस के सुक्विंदर सुकू की सरकार संकट में कैसे आ गई है बीजेपी ये दावा कर रही है कि विदायक हमारे संपर्क में है राज्य सबाद जुनाव में कॉंग्रिस की नो विदायकों ने क्रॉस वोटिंग कर दी है और कहा जा रहा है कि उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है ये कोई और नहीं बीजेपी के पूर मुख्य मंतरी जैरान ठाकुर दावा कर रहे हैं कि हिमाचल में कॉंग्रिस की सरकार अल्प मत में आ गई है दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश की यूपी में समाजवादी पार्टी के विदायकों ने क्रॉस वोटिंग की है समाजवादी पार्टी के चीफ विप ने बकाईदा स्तीफा दे दिया है योगी आदितिनाब से समाजवादी पार्टी के बागी विदायकों ने बकाइदा मुलाकात की तस्वीरे जो है वो सबने आई है टाइम नोट कर लीजे चार बच कर तिरपन मिनिट हो रहे हैं वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी अपसे कुछी देर में तस्वीर क्या है वो भी अपसे कुछी घंटे में साफ हो जाएगी किसने क्रोस वोटिंग की है कौन सा उमीदवार राज्यसभा जाने वाला है किस पार्टी का जाने वाला है ये सब कुछ अपसे कुछी देर में क्लियर हो जाएगा लेकिन दिल्चस्प क्या है दिल्चस्प ये है कि खेला कैसे हुआ कहा हुआ किस तरह हुआ क्योंकि उत्तर 30 उम्मीदवारों में से 20 जो थे वो सिर्फ BJP के यह जो 20 सीटे हैं वही सीटे हैं जहां सिर्फ एक ही उम्मीदवार था यानि क्यांडिडेट जो है वो कोई और नहीं था एक ही क्यांडिडेट था निर्विरोज चुन लिया है लेकिन जो 15 सीटों पर पेज फसा है ना उसका समझने के कोशिश कीजिए राजजी सभा सीटों में जहां पर वोटेंग हो रही हैं वोटेंग क्यों हो रही है क्योंकि वहां पर जितनी सीटे हैं उससे ज्यादा उत्तर प्रदेश में 10 सीटे हैं, कंडाटक की 4 सीटे हैं, हिमाचल प्रदेश की 1 सीट है, उत्तर प्रदेश इन 10 सीटों पर उम्मीदवार इस वक जो देख रहा है, वो कितने देख रहा है, 11, अंक गणित के हसाब से 7 होने चाहिए थे भारतिय जनता पार्टी के, और 3 होने चाहिए थे समाजवादी पार्टी के, लेकिन बीजेपी ने 7 उम्मीदवारों के जगा मैदान में उतार दिये 8 उम्मीदवार, और जो 8 हुआ नाम आया, वो है संजय सेट का, और ये संजय सेट कौन है, ये संजय सेट जो है, वो बकाईदा समाजवादी पार्टी के किसी जमाने में कोशाध्यक्ष रहते थे, उद्योगपती है, बड़े जाने माने, और समाजवादी पार्टी ने 2016 में बकाईदा इनको राज्यसभा भी पहुँचाया था, संजय सेट क्या ये बीजेपी की तरफ से राज्यसभा में बैठेंगे, ये बड़ा सवाल है, क्योंकि दूसरे दल के विदाये क्रॉस वोटिंग कर सकते हैं, संजय सेट जो की उद्योगपती है, राज्यसभा सांसद समाजवादी पार्टी से रह चुके हैं, खोशाध्यक्ष बकाईद समाजवादी पार्टी के रहे, लेकिन इस बार बीजेपी की तरफ से मैदान में, आप ख कुल मिलाकर कितनी हुए? 3099 सीटे है, कुल सीटे है 403, लेकिन खाली है अभी 4 सीटे, तो अभी मौझूदा विदायक कितने हुए? 3099, अब राज्यसभा के लिए एक फॉर्मुला लगता है, और फॉर्मुला क्या है मैं आपको बताते हूं, एक सीट की वैल्यू निकलती है वो निकलती कितनी है कि टोटल जो विदायक है 399, जीतने के लिए इन 399 को चाहिए 37 विदायकों का वो, और फॉर्मुला जो है वो आप इसे ऐसे समझिये, कि 10 सीटे है, 10 में एक जोड़ना होगा, तभी तो मिजॉरिटी आएगी, उत्तर प्रदेश की 10 सीटे, 10 में एक जो हम लीजे 37, तो कुल वैल्यू है 37, 37 या तो समाजवादी पार्टी जुटाएगी या बीजेपी, लेकिन कौन जुटा पाएगा, इसका गणित भी हमने आपके लिए तैयार किया है, यूपी वदान सभा में, बीजेपी के पास, इस वक्त, जब मैं आपसे बात कर रही पाँच पार्टी के पांच विदायक और जनसक्ता पार्टी जो है उसके दो विदायक, तो कुल मिलाकर आकड़ा कितना आजाता है, तेरा विदायक जोड़िये 6, जैन चौधरी के आरलडी के पास 9, ओपी राजभर की पार्टी के पास 5, और राजा भाया की जनसक्ता पार जो आकड़ा उसको चाहिए वो है 296, 296, यानि BJP के पास अभी जो कमी है, वो 9 विदायकों की है, कुल उसके पास विदायक 287 है, विदायक चाहिए 296, विदायकों की कमी है 9, और इसलिए खेला यहाँ पर हुआ, वोटों की कमी समाजवादी पार्टी के पास भी है, यह मत भूलिए, अपने तीसरे प्रत्याशी के लिए समाजवादी पार्टी ने अंक गणिक जब देखा तो उसके पास भी वोटों की कमी थी, यूपी विदान सभा में समाजवादी पार्टी के कुल 106 MLA है, उसको साथ मिला है कॉंग्रिस के दो विदायकों का आड करते आप ये तीम वोट आप छोड़ दीजिए, क्योंकि पार्टी के जो मुख्य सचेतक है, यारी चीफ विप, उनके साथ साथ नो और विधायक जो हैं वो बागी हो गए है, उन्होंने बीजेपी के पक्ष में वोट दे दिया है, चीफ विप को मुख्य सचेतक कहते हैं, और जब चीफ विप ही हट जाए, तो फिर चुनाव आयोग की जो वेबसाइट है, वो ये बताती है, कि आप उनके उपर किसी तरह का कोई आक्शन नहीं ले सकते हैं, पार्टी जो चाय कर सकती है, लेकिन वोटों को लेकर क्या कोई आक्शन लिया जा सकता है, ना, नहीं लिया कि मुझे आपकी सदसिता चाहिए ही नहीं, मैं स्तीफा देता हूँ, इसके बाद नंबर आता है अबै सिंग का, अबै सिंग क्या करते हैं, वो बकायदा फेस्बुक पर प्रभु राम की एक तस्वीर शेर करते हैं, और लिखते हैं जय श्री राम, फिर धीरे धीरे बागि को बता दू, हिमाचल प्रदेश भी हुआ, वहां पर, वहां राज्यसभा के चुनाब जो हो रहे हैं, उसे लेकर भी बड़ा खेला हो गया है, हिमाचल प्रदेश में भी बीजेपी ने उम्मीदवार जो उतार दिये हैं, उसे लेकर गडबड़ी हो गई है, यह जो क्रॉस मौरे का नाम आ रहा है, और बकाइदा आपको यहाँ पर विनोच चतुरवेदी का नाम भी दिखाई दे रहा है, लेकिन हिमाचल प्रदेश में एक सीट पर कॉंग्रस ने अभिशेक मनू सिंग्वी को उतारा था, बीजेपी ने उसी मनू से अभिशेक मनू सिंग्वी के स सामने हर्ष महाजन को उता दिया, लेकिन 68 विदायकों वाली विदानसवा में एक उम्मीदवार को वोट कितने चाहिए, 35 वोट चाहिए, कॉंग्रस के पास 40 विदायक है, बीजेपी के पास 25 विदायक है, कॉंग्रस के 11 विदायकों ने खबर ये मिल रही है कि क्रॉस रहा है, या अपने विदायकों का विश्वास नहीं जीत पा रहा है, वो 2024 का चुनाव कैसे जीतेगा, इस वक्त एक बड़ी खबर भी आपको बता देना चाहती हूँ, राज्यसाबा चुनाव के लिए वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है, उत्तर प्रदेश, हिमाचल और करनाटक में वोटों की गिनती शुरू हो गई है, उत्तर प्रदेश में राज्यसाबा की दस सीटों पर मत गणना चल रही है, हिमाचल प्रदेश की एक सीट पर काउंचिंग चल रही है, करनाटक में तीन सीटों के लिए मत गणना शुरू हो गई है और अब मैं दर्शकों को बता देना चाहती हूं कि हमने बकाइदा आपके लिए एक सवाल छोड़ा है सवाल आप लोगों के लिए इसलिए क्योंकि आप नसर्फ गोंच के दर्शक हैं व्यूवर हैं बलके वोटर भी बड़ी स्क्रीन पर सवाल आपके लिए सबसे बड़ा सवाल ये क्या हिमाचल प्रदेश में कॉंग्रिस की सरकार गिर जाएगी क्या उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव से बगावत और ज्यादा बढ़ जाएगी उत्तर प्रदेश में 8 से क्या 80 का रास्ता निकलेगा और क्या राज्य सबाद चुनाव में 2024 लोग सबाद चुनाव का ट्रेलर दिख रहा है इन सवालों का जवाब देने के लिए जो खास मेवार हमारे साथ जुड़ चुके हैं उनसे आपका तारूप करवा देना चाहती हूँ आज गूंज में शामिल हो रहे हैं बीजेपी के राश्त्री प्रवक्ता प्रेम शुकला जी, समाजवादी पार्टी के राश्त्री प्रवक्ता राजीव राई जी, राजनितिक विशलेशक तहसीन पुनावाला जो कॉंगरिस का खुल कर समर्थन करते हैं और एक्सपर्ट के तौर पर वरिश पत्रकार प्रदीप सिंग सहब आप चारों का बहुत-बहुत स्वागत है जो और विम बहुत स्वागत है